मित्रों, जिसने गीता को नहीं जाना उसका जीवन व्यर्थ है, किंतु आज के व्यस्त जीवन में हमारे पास गीता अध्ययन का समय ही कहाँ है। आपकी इस समस्या के समाधान के लिए इस चैनल पर प्रतिदिन प्रातः छः बजे क्रमानुसार गीता के एक श्लोक पर वीडियो लाया जाता है। केवल पाँच से दस मिनट के हमारे वीडियो को प्रतिदिन देखकर आप संपूर्ण गीता का अध्ययन पूरा कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी के आइकन को दबा दीजिए। हर सुबह छः बजे वीडियो आपके लिए उपलब्ध होगा। कीजिए अपने दिन की शुरुआत भगवद गीता के श्लोक के साथ। जो श्लोक आपके पीछे छूट गए हैं उनके लिए प्लेलिस्ट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध है, वहां जाकर आप पिछले वीडियो देख सकते हैं। चलिए आज के वीडियो को आरंभ करते हैं। नमस्कार मित्रों, तो मित्रों गीता का पहला अध्याय जो है वो समाप्त हो चुका है, हमने इसका अध्ययन कर लिया है और आज के वीडियो में मैं जो ये पहला अध्याय है उसकी जो शिक्षाएं हैं उसका सार आपके सामने प्रस्तुत करने वाला हूँ। इसी के साथ इस वीडियो के अंत में मेरे पास एक घोषणा है, तो उसको भी मैं चाहता हूँ कि आप जानें। तो इस वीडियो को जो है आप अंत तक देखिए। वैसे भी जो बात मैं यहाँ पे कहने वाला हूँ वो बहुत महत्वपूर्ण है। पूरे अध्याय का सार है यहाँ पर और उसमें कुछ बहुत ही ऐसे गहरे अंतर्निहित अर्थ हैं जो कि आप सभी को समझने चाहिए, तभी जो है आप गीता की जो आगे की शिक्षाएं हैं उनको समझ सकेंगे। तो जो भगवत गीता का पहला अध्याय है उसका जो पहला श्लोक है वो बहुत ही महत्वपूर्ण श्लोक है और मैंने अपने वीडियो में आपको समझाया भी कि किस रूप में वो बहुत महत्वपूर्ण है। वहाँ पर धृतराष्ट्र जो होते हैं वो संजय से पूछते हैं कि जो धर्म क्षेत्र कुरुक्षेत्र है वहाँ पर मेरे पुत्र और पांडवों के पुत्र ने क्या किया। तो वो बोलते हैं धर्म क्षेत्र कुरुक्षेत्र, और कुरु जो होता है उसका जो संस्कृत में अर्थ होता है वो होता है करना या कर्म। तो धृतराष्ट्र जो है वो बोल रहे हैं कि धर्म क्षेत्र कर्म क्षेत्र, तो कुरुक्षेत्र जो है वो कर्म क्षेत्र है और ये कर्म क्षेत्र जो है उसके आधार पर यहाँ पर धर्म भी निर्धारित हो रहा है। तो जो संदेश पहले ही श्लोक में देना चाहा है वो यही है कि ये जो संसार है ये धर्म क्षेत्र और कर्म क्षेत्र है, जहाँ पे कि हमारा कर्म जो है वो धर्म की ओर बढ़ना चाहिए, तभी हमारा जीवन सफल होता है, अन्यथा हमारा जीवन व्यर्थ हो जाता है। तो उसी से जो है गीता आरंभ होती है और उसके पश्चात जो है फिर संजय बोलते हैं कि वो कुरुक्षेत्र में देख सकते हैं कि दुर्योधन जो है वो पांडवों की सेना को देख रहे हैं और देख के फिर वो द्रोणाचार्य से वार्ता करते हैं और वहाँ पे वो बोलते हैं कि हमारी सेना असीमित है और उनकी सेना जो है वो सीमित है। ये बोलते हैं कि हमारी सेना के जो योद्धा हैं वो विशिष्ट हैं, उनकी सेना के जो योद्धा हैं वो महानता के निकट हैं। तो यहाँ से हमें दुर्योधन का जो घमंड है वो देखने को मिलता है। और दुर्योधन जो ये कह रहे हैं कि हमारी सेना असीमित है, वो इसलिए कह रहे हैं क्योंकि उनकी सेना की रक्षा जो है वो भीष्म कर रहे हैं। वो बोलते हैं बलम भीष्मा भी रक्षितम, तो उनकी सेना की रक्षा भीष्म कर रहे हैं और भीष्म के पास में इच्छा मृत्यु का वरदान है। तो क्योंकि उनके पास इच्छा मृत्यु का मृत्यु का वरदान है तो वो एक रूप से देखा जाए तो अमर ही हो गए, और यदि वो अमर हैं तो उनको कोई मार नहीं सकता, इसलिए उनकी सेना असीमित है, ऐसा वो बोलते हैं। आ, उसके पश्चात फिर शंखनाद होता है। शंखनाद के पश्चात जो है फिर जो अर्जुन होते हैं वो अपने शस्त्रों को संभालने लगते हैं और शस्त्रों को संभालते हुए वो श्री कृष्ण से बोलते हैं कि मेरे रथ को दोनों ही सेनाओं के बीच में स्थापित करें, सेनयोर उभयोर मध्य बोलते हैं, तो दोनों ही सेनाओं के बीच में स्थापित करें। श्री कृष्ण जो है वो अर्जुन के रथ को फिर दोनों ही सेनाओं के बीच में स्थापित करते हैं और उसके पश्चात अर्जुन जो है वो जब देखते हैं तो वो देखते हैं कि दोनों ही सेनाओं में जो योद्धा हैं वो उनके प्रियजन हैं। इसको देख के अर्जुन को फिर ये लगता है कि ये जो युद्ध है इससे तो आर्यों का विनाश हो जाएगा और आर्यों का विनाश होने से जो आर्यों का कुल धर्म है वो नष्ट हो जाएगा। आर्यों के कुल धर्म के नष्ट होने से और वर्णों के मिश्रण होने से पूरा समाज ही नष्ट हो जाएगा, जिसके चलते जो पितृ हैं वो सभी नर्क में जाएंगे या हम सभी जो है नर्क में जाएंगे, इस प्रकार की बात वो वहाँ पे करते हैं। अच्छा, यहाँ पे एक बात जो और होती है वो ये होती है कि श्री कृष्ण जो है वो अर्जुन को भटकाने के लिए बोलते हैं कि देखो जो कौरव सेना है उसके जो नेतृत्व करने वाले हैं वो तो भीष्म और द्रोण हैं, और भीष्म और द्रोण दोनों से ही अर्जुन बहुत प्रेम करते हैं। तो इस रूप से भी जो है अर्जुन भ्रमित हो जाते हैं और उन्हें लगता है कि ये जो युद्ध उनको करना है उसमें उनको अपने प्रियजनों की हत्या करनी होगी। तो इन सब विषयों को देखकर अर्जुन भ्रमित हो जाते हैं और अपने शस्त्रों को एक और रख के वो बैठ जाते हैं। तो ये एक रूप से देखा जाए तो पहले अध्याय में हमें बताया गया। इसको जो है आप बहुत सारे स्तरों पे समझ सकते हैं। यहाँ पे बहुत से लोग तो ये सोचते हैं कि ये जो घटनाएं यहाँ पे हमें बताई जा रही हैं वो वास्तव में वैसे ही हुई थी जैसे बताई जा रही हैं और ये पूर्ण रूप से इतिहास है जैसे आ, हमें बताया जाता है। तो कुछ लोग इस प्रकार से समझते हैं इसको। कुछ लोग जो होते हैं वो बोलते हैं कि नहीं, हमारे पास तो ऐसा कोई साक्ष्य ही नहीं है कि इस प्रकार की घटनाएं जो है वो वास्तव में हुई थी कि नहीं हुई थी, और यदि ऐसा है तो ये जो भी हमें यहाँ पे बताया जा रहा है वो वास्तव में कभी हुआ ही नहीं, ये तथ्यात्मक नहीं है, और क्योंकि ये तथ्यात्मक नहीं है तो इसलिए हम इन बातों पे विश्वास नहीं कर सकते। तो ये दो लोग हैं जो कि एक दूसरे में लड़ते रहते हैं और जो मुख्य विषय यहाँ पे है और जो मुख्य बात हमें बताई जानी चाह रही है उससे भटक जाते हैं। तो इन दोनों विचारधाराओं को हमें उनकी उपेक्षा कर देनी चाहिए और इसको और गहराई से समझना चाहिए और ये समझना चाहिए कि वास्तव में जो शिक्षाएं हमें यहाँ पे दी जा रही हैं वो क्या हैं, वो किस रूप से हमारे जीवन को उत्तम बना सकती हैं, वो हमारे लिए अधिक महत्वपूर्ण है, ना कि ये सिद्ध करना कि ये घटनाएं वास्तव में हुई थी या नहीं हुई थी।
क्योंकि हमारा जो जीवन है उसमें जो हम अनुभव करते हैं वही हमारा सत्य है। उसके अलावा यदि और कुछ भी ऐसा है उसके बारे में हम कभी भी निश्चित रूप से कह नहीं सकते, इसलिए उस बारे में सोचना व्यर्थ ही है। हमें केवल ये सोचना चाहिए कि ये शिक्षाएं हमें किस रूप से सहायता करती हैं। तो उस बात को ध्यान में रखते हुए आइए इस बात को हम और गहराई से समझते हैं और इसको आप तीन स्तरों पर समझ सकते हैं। तो पहला स्तर तो ये हो गया कि जो दुर्योधन है वो एक दुष्ट व्यक्ति हैं, उन्होंने पांडवों के साथ में बहुत ही बुरा बर्ताव किया, उनकी जो राज्य है उसको छीन लिया छल कपट करके, उनकी जो पत्नी है उनके साथ में बुरा व्यवहार किया। तो वो एक रूप से देखा जाए तो अधर्म के मार्ग पर हैं। यदि वो कुरु राज्य के राजा बन जाते हैं तो कुरु राज्य में अधर्म फैलेगा। और दुर्भाग्य से भीष्म, द्रोण और कर्ण जो हैं वो भी कौरव सेना की ओर से ही लड़ रहे हैं। परिस्थितियाँ कुछ ऐसी बन गई कि उनको कौरव सेना की ओर से लड़ना पड़ रहा है, तो वो अधर्म की ओर चले गए हैं। और जो यहाँ पर अर्जुन के मन में एक शंका उत्पन्न हो रही है कि क्या उनको अपने प्रियजनों को मारना चाहिए कि नहीं मारना चाहिए, वो वास्तव में उनका जो मोह है इनकी ओर उससे उत्पन्न हो रही है। और एक रूप से आप समझे तो आप ये देख सकते हैं कि हमें अपने जीवन में भी इस प्रकार के मोह से बचना चाहिए, क्योंकि ये जो मोह है वो हमारे को विनाश की ओर ले जाता है। तो जो शिक्षाएं यहाँ पे हमें दी जा रही हैं उसको एक रूप से आप देखें तो आप ये समझ सकते हैं कि ये वो शिक्षाएं हैं जो कि हमें सहायता करती हैं इस मोह से ऊपर उठने में। तो ये तो एक रूप से आप समझ सकते हैं इसको कि श्री कृष्ण जो है वो ईश्वर हैं, वो ईश्वर के ही अवतार हैं और वो हमें एक रूप से देखा जाए तो यानी अर्जुन को शिक्षा दे रहे हैं, परंतु वो जो शिक्षा है वो हमारे लिए ही है। और वो शिक्षा यही है कि हमें इन मोह माया से ऊपर उठ के धर्म की स्थापना करनी चाहिए, भले ही हमारे प्रियजन हमारे सामने खड़े हों या ना खड़े हों, और वो किस परिस्थिति में खड़े हों, कैसे परिस्थिति में खड़े हों, उसकी हमें परवाह नहीं करनी चाहिए। हमें केवल धर्म की स्थापना करनी चाहिए। तो यहाँ पे जो अर्जुन का की जो शंका है उसको हटाने के लिए ही श्री कृष्ण यहाँ पे संदेश हमें आगे गीता में देंगे। ये तो एक स्तर है जो जिस पे आप इसको समझ सकते हैं। इससे यदि आप गहराई में और जाते हैं तो जैसा कि मैंने अपने श्लोकों वाले वीडियोस में भी बताया कि आप ये समझ सकते हैं कि जो ये कुरुक्षेत्र है जहाँ पे कि युद्ध हो रहा है, ये वास्तव में ये संसार है और इस संसार में जो दो सेनाएं हैं वो वास्तव में दो दृष्टिकोणों को दर्शाती हैं, जहाँ पे कि कौरव सेना का जो दृष्टिकोण है वो ईश्वर की इच्छा के विरुद्ध है और जो पांडु सेना है, पांडवों की सेना है, उसका जो दृष्टिकोण है वो ईश्वर की इच्छा के साथ है। यदि आप अपने जीवन में देखें तो कोई भी काम यदि आप करते हैं तो वहाँ पर, या किसी भी स्थिति में आप होते हैं तो वहाँ पर आपके पास में दो विकल्प होते हैं कि आप किस प्रकार से कार्य करें। उदाहरण के लिए यदि आपके सामने, यदि आप सड़क से जा रहे हैं और आप देखते हैं कि वहाँ पे एक ईंट पड़ी हुई है जिससे कि लोगों को हानि हो सकती है, तो आपके पास में दो विकल्प हैं। या तो आप उस ईंट को वहीं पे ऐसे ही पड़े रहने दें जो कि अधर्म होगा, या आप उस ईंट को उठा के सड़क से हटा के बाजू में रख दें जो कि धर्म होगा। तो आपके पास इस प्रकार से दो विकल्प होते हैं, आप उनमें से कौन सा विकल्प चुनें वो आप पर निर्भर करता है, किंतु आपको जब आप ईश्वर के साथ वाला विकल्प चुनेंगे तो आप धर्म के साथ होंगे। तो ये जो दो सेना है वो इस रूप में देखा जाए तो धर्म और अधर्म को दर्शाती हैं, जहाँ पर कि जो कुरु सेना है वहाँ पर जो भी लोग हैं उनका जो, उनकी जो प्रेरणा है वो वास्तव में उनकी खुद की प्रेरणा है, उनकी अहंकार से प्रेरित प्रेरणा है। जबकि जो पांडव सेना है उसमें जो प्रेरणा है वो धर्म के साथ प्रेरणा है, तभी उनके साथ में श्री कृष्ण है। इस रूप से भी आप समझ सकते हैं। तो जैसे भीष्म हो गए तो भीष्म जो है उनके पास में दो विकल्प हैं, वो चाहें तो अपनी प्रतिज्ञा तोड़कर पांडवों के साथ में लड़ सकते हैं जो जब वो जो है धर्म की ओर होंगे, या वो अपनी प्रतिज्ञा को ऊपर रखें कौरवों की ओर से लड़ें। क्योंकि वो अपनी प्रतिज्ञा को ऊपर रख रहे हैं तो वो उनके, उनकी जो इच्छा है, जो उनकी इच्छा शक्ति जो है उसको प्राथमिकता दे रहे हैं, और ईश्वर की जो इच्छा शक्ति है जो चाहती है कि कुरु राज्य युधिष्ठिर के के साथ आए, तो वो ईश्वर की इच्छा शक्ति के विरुद्ध चले गए हैं। ठीक उसी प्रकार से कर्ण जो है उन पर दुर्योधन का ऋण है जिस जो उन्हें उतारना है, तो वो ऋण वो उतारना चाहते हैं, ये उनकी खुद के अहंकार से उत्पन्न हो रहा है <clears throat> ना कि ईश्वर की इच्छा शक्ति से। उनकी इच्छा शक्ति है कि वो अपने ऋण को उतारें, तो इस कारण से अपनी इच्छा शक्ति से प्रेरित होकर वो कुरु सेना में आ गए हैं, जबकि जो ईश्वर की इच्छा शक्ति है वो पांडव सेना के साथ में है। ऐसे ही द्रोणाचार्य जो है वो अपने जो उनके अन्नदाता हैं उनकी ओर से लड़ना चाहते हैं, तो ये भी उनकी इच्छा शक्ति है। तो अपनी इच्छा शक्ति को आगे रखना जो दृष्टिकोण है वो कुरु दृष्टिकोण है, और ईश्वर की इच्छा शक्ति को आगे रखना जो है वो पांडव दृष्टिकोण है। तो जब अर्जुन जो है वो दोनों ही सेनाओं के मध्य में आते हैं तो वो इन दोनों दृष्टिकोण को देखते हैं, जहाँ पर कि वो अपनी इच्छा शक्ति और ईश्वर की इच्छा शक्ति दोनों का मूल्यांकन कर रहे हैं और उसमें भ्रमित हो रहे हैं, क्योंकि जो कुरु सेना है उसमें उनके प्रियजन हैं जो भीष्म है और जो द्रोण है, उनसे वो बहुत प्रेम करते हैं और वो चाहते नहीं कि इनको कुछ हानि पहुँचे, नहीं उन पर वो शस्त्र चलाना चाहते हैं। तो ये अर्जुन की स्वयं की इच्छा शक्ति है, क्योंकि उनके अंदर एक मोह है उनकी ओर, जबकि जो ईश्वर की इच्छा शक्ति है वो ये है कि धर्म की स्थापना करनी है और धर्म की स्थापना करने के लिए कोई भी सामने आ जाए उसको सामने से हटा देना। तो आप इस रूप से समझ सकते हैं कि ये दो इच्छा शक्तियाँ हैं। आपको अपने जीवन में इन दो इच्छा शक्तियों के बीच में चुनाव करना होगा और सदा आपको ईश्वर की जो इच्छा शक्ति है उसको चुनना चाहिए ताकि आप धर्म की स्थापना कर सकें, उसी से पूरे समाज का कल्याण होगा। ये एक और स्तर है जिस पे आप समझ सकते हैं। इससे और गहराई में एक और स्तर है जिस पे आप समझ सकते हैं, वो ये है कि यहाँ पर ये जितने भी लोग हैं सब, ये सब वास्तव में हमारे ही सोच के भिन्न पहलुओं को दर्शाते हैं, जहाँ पर कि दुर्योधन जो है वो हठधर्मिता को दर्शाते हैं, जो कि अपनी ही बात चलवाना चाहते हैं, जो कि केवल अपना ही देखते हैं, बाकी दूसरे का दृष्टिकोण नहीं देखते हैं। वो पांडवों के से जलते हैं, पांडवों से घृणा करते हैं, पांडवों का बुरा चाहते हैं और इस घृणा में इतने अंधे हो चुके हैं कि अधर्म पे अधर्म किए जा रहे हैं। तो ऐसी जो स्थिति होती है वो हम सभी के साथ में हो सकती है जब हम घमंडी हो जाते हैं या जब हम अपने ही बहुत ही स्वार्थी रूप से जीवन जीने लगते हैं तो वो, और ये जो स्वार्थ की भावना होती है ये हमारे भीतर हमारे अहंकार से आती है। जब हमें अपने अहंकार को बढ़ाना होता है तब ये भावना हमारे भीतर आती है। और यहाँ पर हम देख सकते हैं कि दुर्योधन जो है वो अपनी इच्छा शक्ति या को को आगे बढ़ावा दे रहे हैं और वो बोलते हैं कि हमारी जो सेना है वो अपर्याप्त है, अर्थात हमारी जो सेना है वो असीमित है क्योंकि इसकी रक्षा जो है वो भीष्म करते हैं। तो भीष्म की शक्ति के द्वारा अर्जुन जो है दुर्योधन जो है वो इतने हठधर्मी हो पा रहे हैं, जिससे हम ये समझ सकते हैं कि भीष्म जो है वो वास्तव में जो हमारी, जो हमारा अहंकार है उसको दर्शाते हैं। वास्तव में केवल भीष्म ही नहीं, कर्ण और द्रोण भी इस अहंकार को दर्शाते हैं, क्योंकि उन्हीं के आधार पर जो है भीष्म उन्हीं के आधार पर जो है दुर्योधन इतने हठधर्मी हो पा रहे हैं। और आप देख भी सकते हैं कि जो कार्य भीष्म और द्रोण और कर्ण कर रहे हैं, उनके जो उनके जो निर्णय हैं वो उनके अहंकार से प्रेरित हैं, जिससे कि ये हमारे भीतर का जो अहंकार वाला भाव है उसको दर्शाते हैं, जो कि कई बार अच्छे कार्य भी करता है किंतु अपने अहंकार से प्रेरित होके करता है। तो इस रूप में आप समझिए, श्री कृष्ण जो है वो ब्रह्म को दर्शाते हैं, हमारा ब्रह्म वाला भाग जो कि इस पूरे पूरी सृष्टि से एकजुट होने का प्रयास करता है, पूरी सृष्टि से एकजुट हो जाता है, आप ये कह सकते हैं। जो पूरे ब्रह्म वाला जो भाग है उसको दर्शाते हैं, जो एब्सोल्यूट गॉड है, जो कि संपूर्ण सत्य है, उसको दर्शाते हैं, जो कि हम हम सब के भीतर है। और अर्जुन जो है वो हमारी जीवात्मा कह सकते हैं या जीव कह सकते हैं, जो कि इस ब्रह्म के साथ जुड़ना चाहता है, अपने आप को ब्रह्म के साथ में जोड़ना चाहता है, वो दर्शाते हैं। और वो जो है वो भ्रमित हो रहा है क्योंकि उसको दिख रहा है कि यदि उसको ब्रह्म के साथ में जाना है, यदि उसको श्री कृष्ण के साथ में जुड़ना है, तो उसको अपने अहंकार को नष्ट करना होगा, उसको भीष्म को मारना होगा, द्रोण को मारना होगा, जिनसे वो इतना प्रेम करता है। तो आप इस रूप से भी समझ सकते हैं कि यहाँ पर अपने अहंकार को नष्ट करने के बारे में बताया गया, क्योंकि देखिए जो हमारी हठधर्मिता होती है, जो हमारा घमंड होता है, उसको नष्ट करना तो आप कह सकते हैं कि हर व्यक्ति समझ जाता है, एक रूप से देखा जाए तो ये हर किसी के लिए स्पष्ट होता है, किंतु अपनी अपने अहंकार को उस रूप से नष्ट करना कि जो अच्छे कार्य हम करते हैं उनसे भी अपने आप को दूर कर लेना, ये हमारे लिए उतना सरल नहीं है समझना। तो ये जो है ये तीसरा स्तर है जिस पे कि आप इन शिक्षाओं को यहाँ पे समझ सकते हैं कि गीता की जो शिक्षाएं हैं वो आपको अपने इस अहंकार से हटने में सहायता करेंगी। तो ये तीन अलग अलग स्तर हैं जिसपे कि गीता को मैं समझता हूँ। इससे और गहराई में भी हो सकता है कि गीता को समझा जा सकता होगा जिसको, जिस तक अभी मैं नहीं पहुँच पाऊँ, परंतु मेरा यहाँ तक ही है और जहाँ तक मेरा था वहाँ तक का मैंने आपको यहाँ पे सब समझा दिया है। तो आशा करता हूँ कि जो पहला अध्याय है उसको मैंने आपको अच्छे से समझा दिया होगा। अब इस समझ के साथ में आप गीता के आगे का अध्ययन करेंगे, जब हम श्री कृष्ण के उपदेशों को समझेंगे तो आप उनको और गहराई से समझ सकेंगे। तो वही मेरा मूल उद्देश्य है यहाँ पे, इसीलिए बहुत समय लग रहा है, धीरे धीरे हम आगे प्रगति कर रहे हैं। अब हम आ जाते हैं जो घोषणा मेरे को करनी है। तो आ, मेरे इन वीडियोस के एक श्रोता हैं निखिल वर्मा जी, और वो गीता से बहुत प्रेम करते हैं। उन्होंने जो है एक पहल की, उन्होंने एक बहुत ही अच्छा सुझाव मुझे दिया है। आ, उन्होंने ये कहा है कि आप गीता के ऊपर कुछ प्रश्न हैं जो कि सभी श्रोताओं से पूछें, आ, वो जो उत्तर देंगे उनका फिर मूल्यांकन करें और उसके आधार पर जिनके उत्तर बहुत अच्छे आते हैं उनको आप कुछ पुरस्कार दें। इस प्रकार से उन्होंने बोला और उन्होंने बोला कि वो स्वयं ही पहल से पुरस्कार देंगे, मुझे पुरस्कार देने की आवश्यकता नहीं, वही पुरस्कार स्पॉन्सर कर देंगे। और जो पुरस्कार वो देना चाहते हैं वो है भगवत गीता की एक पुस्तक। तो उन्होंने अपने आप से ही स्वेच्छा से ये पहल की है, तो उनका बहुत बहुत धन्यवाद। उनकी जो ये, उनका जो ये सुझाव है ये बहुत ही अच्छा सुझाव है। तो मैंने अभी तो जो है पूरा सार आपके समक्ष प्रस्तुत कर दिया। अब जैसे हमें होता है, पढ़ाया जाता है कि आ, केवल एक बार पढ़ लेना पर्याप्त नहीं होता, आपको उनका रिवीजन करना चाहिए दूसरी बार। और वो रिवीजन जो होता है वो सबसे अच्छा जब ही होता है जब आपसे प्रश्न पूछे जाएं और आप प्रश्न के उत्तर दें। तो गीता के पहले अध्याय पर एक परीक्षा आ, हम करने वाले हैं। कल के वीडियो में मैं आपके समक्ष सारे प्रश्न रखूंगा। पांच प्रश्न मैं आपसे पूछने वाला हूं जो कि सब्जेक्टिव भी हो सकते हैं, अर्थात आपको उसमें एक्सप्लेन भी करना होगा जो मैंने समझाया है, उसी से मुझे पता चलेगा कि आप कितना सीख रहे हैं कितना नहीं। आ, तो कल के वीडियो में मैं वो प्रश्न पूछूंगा। इकतीस जनवरी तक आप मेरे को उनके उत्तर दे दीजिए ताकि आप पिछले वाले सारे वीडियोस को देख सकें और अपने ज्ञान को फिर से ताज़ा कर सकें। इकतीस तारीख तक आपका उत्तर जब मेरे पास में आ जाएंगे तो मैं फिर निखिल के साथ में इन प्रश्नों के उत्तरों को का मूल्यांकन हम लोग करेंगे और मूल्यांकन के पश्चात फिर हम ये निर्धारित करेंगे कि कौन विजेता हुआ और फिर निखिल जी जो हैं वो उनके लिए गीता की एक कॉपी प्रस्तुत उनको कर देंगे। तो यही घोषणा थी जो कि मैं करना चाहता था। कल के वीडियो में हम प्रश्न रखेंगे आपके सामने जिनके उत्तर आपको प्रदान करने हैं। उसके पश्चात फिर हम दूसरे अध्याय के ऊपर अध्ययन चालू कर देंगे। तो चलिए यहीं पे इस वीडियो को मैं समाप्त करता हूँ। आशा करता हूँ कि पहला जो अध्याय है गीता का वो आप अच्छे से समझ गए होंगे और आप सभी के सभी बढ़ चढ़ कर जो कल की परीक्षा है उसके उत्तर मुझे भेजेंगे। आ, मुझे भी सही पता चलेगा कि मैं कितना अच्छा समझा रहा हूँ, कितना अच्छा मेरे श्रोताओं को समझ में आ रहा है। आ, ऐसे ही जो है हम धीरे धीरे प्रगति करते जा रहे हैं, गीता को अच्छे से समझते जा रहे हैं। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। नमस्ते।
वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको अपने प्रियजनों के साथ में साझा करें और इस ज्ञान को और फैलाएं। यदि आपके पास कोई भी प्रश्न है तो मुझसे इंस्टाग्राम पर जुड़िए, वहाँ पर मैं हर शनिवार रात को एक लाइव क्यू एन ए सेशन रखता हूँ और आप मुझसे वहाँ पर अपने प्रश्न पूछ सकते हैं। जय श्री कृष्ण।